कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। सभी को राधे राधे। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। आज है सावन का दूसरा सोमवार और मैंने और पायल ने दोनों ने रखा है व्रत। और अभी मेरे बाल खुल रहे थे तो मैं क्लेचर लेने गई थी अंदर और अभी पायल को शायद भूख लगी है, वो आवाज़ लगा रही थी। तो अभी मैं उससे पूछती हूँ कि उसको क्या खाना है, जो वो खाएगी वही मैं उसको बना के दूँगी। मतलब फ्रूट या कुछ भी ड्राई फ्रूट या जे जो उसका मन करेगा पूछती हूँ अभी।
क्या बनाऊं? चाय बनाऊं?
और पायल ने फरमाइश की है चाय की, तो चलिए पायल के लिए चाय बना देती हूँ और अपने लिए भी बना लूँगी। और अभी टाइम हो रहा है डेढ़ के आसपास का हो रहा है, पर बच्चे हैं भूख लग जाती है। वैसे मैं तो ऐसा करती हूँ कि जैसे जिस दिन व्रत होता है ना, दस बजे के आसपास चाय पीते हैं सुबह को, पूजा वगैरह करके सारा काम वाम निपटा के फिर चार बजे ही पीते हैं। दिन में अगर कोई फ्रूट वगैरह रखा है तो खा लो, नहीं तो मेरा तो चल जाता है ऐसे ही, मैं तो रह लेती हूँ। लेकिन बच्चों से ज़्यादा देर नहीं रहा जाता है भूखा। और पायल को तो हम वैसे भी नहीं रखते ज़्यादा देर भूखा, मतलब बच्चे हैं भाई, दिक्कत ना हो जाए। वैसे ही वो थोड़ी कमज़ोर सी हो रही है, पहले काफ़ी मोटी थी, अब पता नहीं क्यों अपने आप ही वज़न कम होता जा रहा है उसका। डॉक्टर वगैरह का भी इलाज मतलब दिखा लिया है, ठीक है, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब बढ़िया है। तो बस अब मैं उसके लिए चाय बना रही हूँ और चाय के साथ मैं देखती हूँ उसको कुछ मखाने वगैरह फ्राई करके दूँगी या जो भी है, बादाम या कुछ और तो दूँ तो अभी गर्मी ज़्यादा है तो इसलिए मैं मखाने ही फ्राई कर लूँगी, थोड़ा पेट भी भर जाएगा। और मखाने ना काफ़ी हेल्दी होते हैं, मतलब खाने में मैं भी खा लूँगी, पायल भी, दोनों ही खा लेंगे मखाने। तो मैंने चाय में अदरक वगैरह डाल दिया। और कितनी भी गर्मी हो मुझे बिना अदरक की चाय अच्छी नहीं लगती। पायल को भी, मतलब हमारे घर में गर्मी हो सर्दी हो कोई सा भी मंथ हो गर्मी का भी, ऐसा नहीं है कि कम गर्मी है ज़्यादा है, हम अदरक ख़त्म होने नहीं देते हैं, क्योंकि बिना अदरक की चाय नहीं पी सकते बिल्कुल भी। मुझे तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती बिना अदरक वाली चाय। और ये मैंने चाय में शक्कर डाली है, क्योंकि ना शक्कर की ही चाय पीते हैं, चीनी की नहीं पीते हैं। और चाय लगभग बन गई है, मैंने दूध डाल दिया और इसको भगोने को मैं रख दूँगी दूसरी गैस पे, और इस पर मैं मखाने फ्राई कर लूँगी कढ़ाई रख के। जब तक चाय उबल के तैयार होएगी तब तक मखाने भी फ्राई हो जाएंगे, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और आपने भी व्रत रखा होगा, और भाई हम दिन में तो नमक नहीं खाते हैं मतलब जैसे पूरा दिन तो नहीं खाते हैं, शाम को खा लेते हैं। बहुत लोग मीठे भी रहते हैं, मैं ये नहीं कहती कि मीठे मतलब नमक नहीं खाना चाहिए या खाना चाहिए, सबकी अपनी अपनी राय है। कोई कहते हैं खाना चाहिए, कोई कहते हैं नहीं खाना चाहिए, तो बच्चों से नहीं रहा जाता है मीठे, तो हम तो नमक खा लेते हैं। अब जैसे मैंने दिन में ये मखाने फ्राई करे हैं, इनमें मैंने नमक नहीं डाला है, इन्हें ऐसे ही प्लेन ही खा लेंगे। और जो रात को खाना बनेगा वो तो मतलब बिना लहसुन प्याज का तो बनता ही है। तो और चाय भी बन के तैयार है, आ जाइए पी लीजिए चाय। और देखो मैं लेके आ गई हूँ, पायल वेट ही कर रही थी चाय का, क्योंकि बच्चों को जब
आ जाओ जी, चाय पी लो। और मखाने फ्राई करे हैं, ये खा लो, क्योंकि व्रत है सोमवार का, तो थोड़ी भूख लग रही थी पायल को भी और मुझे भी, तो इसलिए मैंने थोड़े से मखाने फ्राई कर लिए हैं। और दिन में नमक वगैरह तो लेते नहीं, तो इसलिए प्लेन ही फ्राई किए हैं। आ जाइए आप भी खा लीजिए।
चाय वगैरह पीने के बाद मैं आ गई हूँ रूम में, क्योंकि चार पांच जोड़ी कपड़े हो रहे हैं प्रेस के। अब जैसे रोज़ धोते हैं तो एक जोड़ी के लिए फिर मैं प्रेस लगाती नहीं हूँ, जिस दिन तीन चार जोड़ी हो जाते हैं ना उस दिन प्रेस लगा लेती हूँ, फिर सारों पे इकट्ठा ही कर देती हूँ। तो अब मेरे चार जोड़ी कपड़े हो रहे थे, और पायल तो लोअर टी शर्ट डालती है तो उन पर इतनी ज़्यादा प्रेस की ज़रूरत नहीं पड़ती। और जब अब है उसके पापा होते हैं तब तो कपड़े रोज़ हो जाते हैं प्रेस के, मैं अपने तीन चार दिन में एक बार कर लेती हूँ। तो अभी मैंने पहले एसी सेट कर लिया है क्योंकि गर्मी काफ़ी है, तो एसी चला के मैं प्रेस कर रही हूँ। एक तरफ गर्म काम कर रही हूँ और कमरे को ठंडा कर रही हूँ। लेकिन भाई गर्मी है तो क्या करें, मजबूरी है, देखो चलाना पड़ता है। ये दो तीन महीने ना बिल भी काफ़ी ज़्यादा आता है, पर ऐसा ही सर्दी में कम चलता है, वो सब अगर बैलेंस हो जाता है तो क्या करें, गर्मी है, नहीं बर्दाश्त होती बहुत ज़्यादा गर्मी। अब तो बस मैं इन कपड़ों पे सारों पे प्रेस कर दूँगी, उसके बाद टाइम बचेगा तो कुछ और काम देखेंगे, नहीं तो फिर मेरे को दूध लेने जाना होता है और फिर शाम की पूजा वगैरह का टाइम हो जाएगा, खाना भी बनाना है क्योंकि गाय के लिए भी खाना निकलेगा। और सब्जी देखते हैं क्या बनेगी। और मैं भी प्रेस ही कर रही हूँ। और फिर मैं पायल अभी आवाज़ लगा रही थी, मैं पायल भी यहीं आ जाओ मेरे पास ही, जब एसी चल रहा है तो आप भी यहीं बैठ जाओ, उधर बैठक में बैठी थी अकेली। और मैं जल्दी जल्दी सारे कपड़ों पे प्रेस करके फिर देखते हैं। अब बस ऐसा पता ही नहीं चलता काम में कुछ करते रहो कि कब दिन निकल गया। वैसे अगर काम करते रहते हैं तो भूख भी कम लगती है व्रत में, अगर आप काम ना करो तो भूख ज़्यादा लगती है। अभी ठाली पड़े रहते हैं तो खाने की याद आ जाती है, और अगर काम करते रहते हैं तो फिर नहीं पता चलता कि कितनी जल्दी काम मतलब काम भी हो जाता है और टाइम कट जाता है, समय का पता ही नहीं चलता ज़्यादा। हाँ, पायल मुझे कह रही थी कि आप फ़ोन में देख के काम कर रही हो, प्रेस मत कर, लगा चिपका लेना अपने। <laughs> तो मैं पायल को कह रही थी कि मैं ऐसे बैठे बैठे ही अपने ऊपर प्रेस कर लूँ। पायल हंस रही थी।
कि फ़ोन कान के मत लगा लेना, फ़ोन के चक्कर में लग रही हो। <laughs> तो मैं उसको बता रही थी, नहीं, ऐसा नहीं होगा। वो वीडियो देख, देखी होगी उसने कोई तो किसी का फ़ोन आया, वो प्रेस कर रही थी तो उसने प्रेस को अपने कान के लगा लिया। तो वैसे ही पायल मुझे समझा रही थी कि आप ऐसा मत कर लेना। मैं नहीं नहीं, ऐसा नहीं करूँगी। और बच्चे बहुत ध्यान रखते हैं। और कपड़े प्रेस हो गए हैं सारे, देखो। अभी बस मैं इनसे पायल से कह रही हूँ कि आप इन्हें उसमें अलमारी में लगा दो और अब प्रेस वगैरह उठा के रख दूँगी, बाकी चीज़ें देखते हैं अगर। <laughs> प्रेस में थोड़ी सी गर्माई थी तो मैंने प्रेस सूट की तय पे रख दी कि वो और सेट हो जाएगा। और देखो टाइम हो गया है शाम का साढ़े पाँच, मैं जा रही हूँ दूध लेने के लिए। आके पायल से मैंने बोल दिया सब्ज़ी काट लेगी तब तक, तो वो सब्ज़ी काट के रखेगी, तब तक मैं आऊँगी, फिर मैं आके छोंक दूँगी सब्ज़ी को। और अब मैं जा रही हूँ दूध लेने के लिए। ज़्यादा दूर से नहीं आता, पास से ही आता है दूध, ज़्यादा दूर नहीं है, लेकिन लाना पड़ता है। सामने का मतलब डेयरी से आता है, वैसी डेयरी नहीं जो भैंस वाली डेयरी होती है। और देखो मैं आई हूँ, पायल ने सब्जी छोंक भी दी है। बड़ी खुशी होती है जब बच्चे काम कर देते हैं बिना कहे। तो फिर जब सब्जी पायल ने छोंक दी तो अब मैं अपनी शाम की पूजा के लिए बैठ गई हूँ। और पूजा में काफ़ी टाइम लग जाता है, शाम की में भी सुबह की में भी, मतलब सुबह की तो मैं कवर नहीं कर पाई। गए तो हम पहले हम मंदिर भी गए थे और फिर घर में भी पूजा की थी, लेकिन मंदिर का अभी ना थोड़ी सी झिझक है या कुछ भी कह लो, बाहर जब जाते हैं तो वहाँ पे वीडियो नहीं बनाई जाती, थोड़ा सा अनकंफर्टेबल सा लगता है, तो इसलिए अभी बाहर की वीडियो नहीं बनती। जो घर में हो रहा है बस उसी का थोड़ा सा शूट करते हैं। Vlog में जितना भी दिखाना होता है यही सब दिखाते हैं, क्योंकि बाहर का नहीं हो पाता है। अब मैं बस तैयारी कर रही हूँ आरती के लिए। कपूर वगैरह मैं पहले ही निकाल कर रख देती हूँ और अपना मैं चालीसा करूँगी और माला जाप करूँगी जितना मुझे करना होता है। ये मेरा डेली रूटीन है, चालीसा और माला जाप जो भी, मतलब ये तो आपकी अपनी अंदर से भाव है कि आप भगवान के प्रति कितने समर्पित हैं, और किसी और के समर्पित होने से मच बेटर है कि आप भगवान के समर्पित रहें, क्योंकि भगवान जो समझ सकता है आपको कोई और नहीं समझ सकता। प्रभु ही हैं सबका काम बनाने वाले। और भाई मेरा अटूट विश्वास है इन पे, मैं आपको बताऊं, क्योंकि मेरी बहुत मदद करते हैं प्रभु, सभी की करते हैं, इनके लिए तो सब एक जैसे हैं। अब पूजा मेरी होगी है, अब मैं आरती कर रही हूँ। और भाई मैं बैठे बैठे ही आरती कर देती हूँ। <laughs> अगर मुझे पता नहीं है कि बाहर तो वैसे सब खड़े होकर करते हैं मंदिरों में, यहाँ पे मैं अपने घर में तो ऐसे ही कर देती हूँ आरती। मुझे सही तरीका बहुत ज़्यादा पता नहीं है कि कैसे पूजा वूजा करते हैं, तो लेकिन कोशिश करती हूँ सब प्रभु जैसा भी है मेरा गलत सलत स्वीकार कर लें।
और आप लोग भी, जैसा भी मैं गलत सलत वीडियो बनाती हूँ, आप भी स्वीकार कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर किया कीजिए। और अगर mere channel पर पहली बार आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो channel को सब्सक्राइब भी कर लें। अब पूजा हो गई है, सब्जी बन गई है जो पायल ने बनाई है। अब मैं गाय के लिए खाना बना देती हूँ। और ये गाय के लिए मैं बना रही हूँ paraathe. तो मैंने ऐसे ही गाय के लिए तो गोली बनाए हैं, सिंपल paraathe घी के। और मैं गाय को दे के आऊँगी पहले, तब पायल के को दूँगी खाने के लिए। तो देखो बन गया है पराठा गाय माता के लिए। अब व्रत वाले दिन ना paraathe भी इतने ऐसा लगता है कि पता नहीं कितने टेस्टी होंगे। जिस दिन व्रत होता है चीज़ें एक्स्ट्रा टेस्टी दिखाई देती हैं कि इनमें तो पता नहीं कितना स्वाद होगा, जिस दिन हम इन्हें खा नहीं सकते। लेकिन आज तो खा सकते हैं, कल शायद शिवरात्रि है तो कल देखेंगे, कल है या परसों है। देखो गाय के लिए paraathe बन गए, इन पे मैंने चीनी रख दी और घी रख दिया है थोड़ा सा। अब सब्जी खोल के देख लेती हूँ पायल ने कैसी सूखी है। और थोड़ा सा मुझे लग रहा है इसका छोंकना जल गया होगा, क्योंकि सब्जी का कलर थोड़ा काला सा हो रहा है। वैसे तो अच्छी बन रही है, आलू पपीता बनाया है। अब देखो बाकी सब चीज़ें तो हो गई हैं, मैं पायल को खाना बना देती हूँ, उसको लग रही है भूख, तो मैं सेक देती हूँ उसके लिए रोटियाँ। और रसोई की लाइट में पता नहीं अचानक क्या हो गया, जो उसकी लाइट थी मेन वो ख़राब हो गया है, ब्लब ब्लब कर रही है, तो ये चेंज करनी पड़ेगी। अंधेरा हो गया है रसोई में। पायल उसको बार बार जला के देख रही है, मैं कह रही हूँ कोई बात नहीं, रहने दो, अभी चेंज कर लेंगे, अभी मैं खाना ऐसे ही बना देती हूँ, क्योंकि लॉबी में से जो लाइट थोड़ी सी जा रही है रसोई में तो कोई दिक्कत नहीं है, उससे इतनी रोशनी तो है कि खाना बन जाएगा। मैं तुम खाना खा लो, बाद में देखते हैं कैसे होएगा। तो अब बस मैं उसके लिए paraathe ही सेक रही हूँ। व्रत वाले दिन मतलब कहते हैं कि पक्का ही खाना चाहिए paraathe, तो आज तो मैंने भी paraathe ही खाए हैं, मैंने भी मतलब रोटी नहीं बनाई अपने लिए, मैंने भी paraathe ही खाए। तो अभी मैं बस बना रही हूँ। और आप बताइए, आप नमक खाते हैं या मीठा खाते हैं व्रत में? आपके यहाँ किस तरह करते हैं व्रत? हमारे यहाँ तो भाई इसी तरह करते हैं, सिंपल सादा। आपके यहाँ जैसे करते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा मेरा पूरे दिन का Vlog. और कुछ तो इतना ज़्यादा खास होता नहीं, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा अच्छी अच्छी डिशेज भी नहीं बन रही हैं। जिस दिन जब अब आएगा ना तब अच्छी अच्छी कई डिशेज बनाऊंगी, तब आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि डिशेज खाने के लिए होने भी तो चाहिए बंदे घर में। अब देखो ये बन गई है aalu papita ki sabji और पराठा तैयार है, पायल की थाली। और आप आ जाइए, आप भी खा लीजिए। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट करें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते और बाय बाय।